आप चैनल पे नए हो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। हेलो दोस्तों, welcome to Mr Rahul EdTech channel for job updates. कैसे हो आप सब लोग? तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे Rajasthan High court vacancy के बारे में। काफ़ी भारी मात्रा में यहाँ पे vacancy निकली हुई है। ये जो vacancy ये स्टेट गवर्नमेंट जॉब के लिए vacancy निकली हुई है, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट जो vacancy निकली है वो है, वो भी हम लोग आज डिस्कस करेंगे। इसका अप्लाई करने का जो डेट है वो हम देखेंगे आज हम, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे तीन पोस्ट के लिए vacancy निकली हुई है। यहाँ पे है junior judicial assistant, then junior assistant के लिए और क्लर्क ग्रेड टू के लिए, ठीक है। तो इसका जो डेट ऑफ एडवर्टाइजमेंट जो एडवर्टाइज आया हुआ है वो है पाँच अगस्त को, ठीक है। इसका फॉर्म भरने का जो डेट स्टार्ट होने वाला है वो है बाईस अगस्त से और इसका जो लास्ट डेट होने वाला है वो है बाईस सितंबर, ठीक है। तो टोटल नंबर ऑफ vacancy कितनी निकली हुई है तो हम लोग अभी देखेंगे। जूनियर जुडिशियल असिस्टेंट के लिए यहाँ पे तीन सौ बीस vacancy निकली हुई है। देन जूनियर असिस्टेंट के लिए यहाँ पे थ्री सेवेंटी एट vacancy निकली हुई है और क्लर्क ग्रेड टू के लिए टू थाउजेंड फिफ्टी एट vacancy निकली हुई है। तो ये जो टोटल नंबर ऑफ vacancy यहाँ पे निकली हुई है two thousand seven hundred and fifty six, ठीक है। तो इसके, इसके बाद में हम एज लिमिट के बारे में बात करते हैं। तो एज लिमिट यहाँ पे होने वाली है अठारह से चालीस साल तक के, ठीक है। एज काउंट होगा आपका एक एक दो हज़ार बाईस से, ठीक है। तो इसमें रिलैक्सेशन भी मिलने वाला है। S C, S T, O B C, widow और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट जो है उनको पाँच साल का एज रिलैक्सेशन मिलने वाला है। लेकिन ये सिर्फ राजस्थान के जो कैंडिडेट्स है उन्हीं के लिए होने वाला है ये एज रिलैक्सेशन। और राजस्थान के बाहर से जो भी कैंडिडेट्स होंगे वो एस सी में आओ, एस टी में आओ, किसी ओ बी सी में आओ, फिर भी उनको जनरल कैटेगरी में ही गिना जाएगा, ठीक है। तो ये आप पॉइंट नोट करके रख दीजिए। तो इसके बाद में एग्जामिनेशन फ़ीस क्या होने वाली है उसके बारे में हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। मैं आपको एक बात बता दूं, ये ऑल ओवर इंडिया से कोई भी कैंडिडेट ये फॉर्म भर सकता है, ठीक है। तो सबसे पहले जो फीस होने वाली जनरल कैटेगरी के लिए वो है पाँच सौ रुपये होने वाली है, ठीक है। जैसे मैंने आपको बताया, जो भी राजस्थान के बाहर से होंगे, कैटेगरी वाले भी होंगे तो भी उनको पाँच सौ रुपये देना होगा क्योंकि वो जनरल कैटेगरी में आने वाले हैं, ठीक है। जो राजस्थान के कैंडिडेट्स है वो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले जो कैंडिडेट्स होंगे उनको चार सौ रुपये देना होगा और जो एससी, एसटी और फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट्स है उनको तीन सौ पचास रुपये यहाँ पे फीस अदा करनी होगी। अब हम लोग बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, ठीक है, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जो मिनिमम एकेडमिक क्वालिफिकेशन मांगा गया है वो है ग्रेजुएट इन लॉ, ठीक है। आपका जो ग्रेजुएशन होना चाहिए वो लॉ में होना चाहिए और आपको बेसिक कंप्यूटर ऑफ नॉलेज होना चाहिए, ठीक है। और जो नेक्स्ट बात है वो है डेट ऑफ एग्जामिनेशन। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन पे में कुछ दिया हुआ नहीं है कि कब एग्जाम होने वाली है, लेकिन जब भी एग्जाम होगी आपको नोटिफिकेशन प्रोवाइड की की दी जाएगी, ठीक है। तो उसके बाद में हम बात करते हैं scheme and syllabus of examination.
तो आपका जो एग्जाम होना है वो सबसे पहले रिटन टेस्ट होगा। ये दो सेक्शन में आपका एग्जाम होने वाला है। सबसे पहले रिटन टेस्ट होने वाला है, उसके बाद में स्किल टेस्ट होने वाला है। तो जो रिटन टेस्ट में होने वाला है वो आपको बता दूं सबसे पहले, ठीक है। सबसे पहले पार्ट ए में हिंदी होने वाला है, हिंदी टॉपिक पे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपको, ठीक है। वो जो सौ मार्क्स का क्वेश्चन आने वाला है उसका। उसके बाद में इंग्लिश जो रहेगा पार्ट बी में वो भी सौ मार्क का क्वेश्चन होने वाला है। और पार्ट सी में जनरल नॉलेज के क्वेश्चन होने वाले हैं। और इसका जो टाइमिंग ड्यूरेशन हवर जो आपको मिलने वाला है वो दो घंटे का ड्यूरेशन टाइम आपको मिलने वाला है। और आपको एक चीज़ बता दूं, ये ऑब्जेक्टिव टाइप एग्ज़ाम होने वाली है, ठीक है। दो घंटे का टाइम है, ऑब्जेक्टिव टाइप एग्ज़ाम होने वाली है। ओके, तो आप जैसे यहाँ पे देख सकते हो एस सी, एस टी और फिजिकल हैंडीकेप कैंडिडेट से उनको 120 मार्क्स लेने होंगे, ठीक है, मिनिमम मार्क्स पासिंग पास होने के लिए। और जो अदर कैंडिडेट्स है, ठीक है, उनको 135 मार्क्स मिनिमम लेने होंगे पास होने के लिए। और ये जो एग्ज़ाम ओ एम आर शीट में होने वाली है, ठीक है, ऑनलाइन एग्ज़ाम नहीं है ये, ओ एम आर शीट में आपकी एग्ज़ाम कंडक्ट करने वाले हैं राजस्थान कोर्ट, ठीक है। और इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें नो निगेटिव मार्किंग है, तो आप आराम से कुछ भी अच्छे से पेल सकते हो, ठीक है, राइट। और आपको दूसरी बात और एक मेन बात बता दूं, यहाँ पे हर एक पार्ट में जैसे हिंदी हो गया, इंग्लिश हो गया, जनरल नॉलेज में, तो हिंदी में आपको सौ मार्क्स का क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है, लेकिन वो एक पचास पचास क्वेश्चन होने वाले हैं, यानी एक क्वेश्चन आपका दो दो मार्क का होने वाला है, ठीक है। तो इंग्लिश में भी सेम वैसा ही होगा, सौ मार्क्स का क्वेश्चन होगा, लेकिन उसमें पचास क्वेश्चन होंगे, तो एक क्वेश्चन जो रहेगा वो दो मार्क का होने वाला है। ओके, तो हम लोग अभी बात करेंगे सिलेबस ऑफ रिटन टेस्ट की, ठीक है। तो हिंदी में क्या आने वाला है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो हिंदी में जो टॉपिक्स आने वाले उसी में से आपको पढ़ाई करनी है, उसी में से आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। जैसे संधि हो गया, संधि के भेद, ठीक है, समास, समास के भेद, ठीक है, उपस्वर, प्रत्यय, ठीक है, ये सब जो है टॉपिक, ये टॉपिक से ही आपको पूछा जाएगा हिंदी के बारे में, ठीक है। देन इंग्लिश जो रहेगा उसमें आपको कौन सा कौन सा टॉपिक आने वाले हैं, इंप्रूवमेंट ऑफ सेंटेंस, टेंसेंस होगा, सीक्वेंस ऑफ टेंसेस हो गए, ठीक है, voice, active and passive, passive voice के रिलेटेड आपको क्वेश्चंस वहाँ दिखाई देंगे। देख नरेशन, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट के क्वेश्चंस आपको वहाँ दिखाई देंगे। Next then transformation of sentences हो गया, ठीक है, इसमें से आपको क्वेश्चंस वहाँ पे इंग्लिश के में दिखाई देंगे। यूज ऑफ आर्टिकल्स हो गए, ठीक है, करेक्शन ऑफ सेंटेंस हो गया, सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स हो गया, वन वर्ड सब्सटीट्यूशंस हो गए, प्रीफिक्स एंड सफिक्स हो गया, ठीक है, कंफ्यूजेबल वर्ड्स हो गया। तो जनरल नॉलेज में आपको करंट अफेयर पूछा जा सकता है, ज्योग्राफी हो गया, नेचुरल रिसोर्सेज, वहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। Then history and culture of Rajasthan से। देन सेक्शन बी में आपका टाइपराइटिंग टेस्ट होने वाला है, वो जो कंप्यूटर में आपका टेस्ट होगा, ठीक है। सबसे पहले पेपर वन में आपका स्पीड टेस्ट होगा कि आप मतलब कंप्यूटर में कैसी आपकी स्पीड है, ठीक है, टाइपिंग की, वो वहाँ पे देखा जाएगा। तो सबसे पहले हिंदी लैंग्वेज में देखा जाएगा और दूसरे बार नेक्स्ट टाइम इंग्लिश लैंग्वेज में देखा जाएगा, ठीक है। पाँच पाँच मिनट का ये जो ड्यूरेशन आपको टाइपिंग के लिए दिया जाएगा।
ठीक है। उसके जो twenty five twenty five marks रह गए, हिंदी के 25 मार्क्स होंगे और इंग्लिश के 25 मार्क्स आपको होंगे, ठीक है। उसमें से आपको एस सी एस टी जो फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट जो है उनको 25 में से 20 मार्क्स लेना होगा, ठीक है। और वैसे जो अदर जनरल कैंडिडेट्स है उनको 25 में से 22.5 मार्क्स यहाँ पे लेना होगा स्पीड टेस्ट के लिए, ठीक है। और जो नेक्स्ट पेपर होगा पेपर टू, वो होगा इफिशियंसी टेस्ट, ठीक है। तो ये जो इफिशियंसी आपके देखने के लिए होगी, इफिशियंसी आपकी कैसी है, तो ये भी 10 मिनट का होने वाला है, उसके मैक्सिमम मार्क्स 50 मार्क का होने वाला है ये जो है पेपर आपका टाइपिंग टेस्ट का। तो इसमें आपको एस सी एस टी वालों को फिर भी 20 लेने होंगे और अदर कैंडिडेट्स के लिए 22.5 मार्क्स लेने होंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं इफिशिएंट टेस्ट में आपको minimum speed should be 800 key depression per hour on computer, तो आपका ये होना ज़रूरी है वहाँ पे, ठीक है, इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में, ठीक है। तो आप जैसे नोट्स में यहाँ पे देख सकते हो, मेरिट लिस्ट जो आपकी बनने वाली है वो है आपके जो एग्रीगेट मार्क्स होने वाले हैं, जो फेज़ वन में जो आपका टेस्ट होगा, ठीक है, objective type O M R sheet पे, उसके बेस पे, और आपका जो रिटर्न टाइपिंग जो रिटर्न टेस्ट होने वाला है उसके बेस पे, ठीक है, इन दोनों के बेस पे आपकी एक मेरिट लिस्ट बनेगी, उसके बाद में ही आपको चयन किया जाएगा जॉब के लिए। तो हम लोग अभी बात करेंगे पे स्केल के बारे में, आपको कितनी Salary यहाँ पे मिलने वाली है। तो सबसे पहले हम आपको बता दूँ, यहाँ पे दो साल का आपका प्रोबेशन पीरियड होने वाला है जॉब लगने के बाद में, ठीक है। तो दो साल के जो आपका जो पीरियड होगा उसमें आपको चौदह हज़ार छः सौ रुपये मिलने वाला है। उसके बाद में आपका जो पे स्केल होने वाला है वो है बीस बीस हज़ार आठ सौ से लेके पैंसठ हज़ार नौ सौ रुपये तक, ओके। ये है, ये चौबीस सौ के चौबीस सौ ग्रेड पे की जॉब है, ओके। तो बीस हज़ार आठ सौ से लेके पैंसठ हज़ार नौ सौ रुपये तक के आपको वेतन दिया जाएगा यहाँ पे, ओके। तो बीस हज़ार आठ सौ भी आपको स्टार्टिंग में दो साल के बाद में मिला, तो उसके ऊपर आपको allowance, H R A, T A, D A जो भी आपका जो अलाउंस मिलता है वो मिला सके आपको बीस हज़ार आठ सौ से भी ज़्यादा आपका पे स्केल पहले दो साल के बाद में आपका हो जाएगा। लेकिन दो साल तक के आपका चौदह हज़ार छः सौ आपको फिक्स Salary आपको वहाँ पे दी देने वाले हैं, ठीक है, ओके। तो हम लोग अभी डिस्कस कर चुके हैं Rajasthan High court की Vacancy के बारे में। आपको पूरा मैंने डिटेल रिव्यू यहाँ पे बता दिया है, पूरा डिटेल नोटिफिकेशन आपको बता दिया है, कब अप्लाई करना है, कब उसको मतलब उसका एप्लीकेशन फॉर्म कब स्टार्ट होने वाला है, उसका लास्ट डेट क्या है, उसकी Vacancy के बारे में, एज लिमिट के बारे में, एजुकेशन क्वालिफिकेशन सब कुछ आपको यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया गया है। आपको ये जो नोटिफिकेशन आपको और Apply link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप लोग वहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो आप अभी फ़िलहाल इतना ही इस वीडियो में, ठीक है। अभी नेक्स्ट टॉपिक में मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ में। तो तब तक signing off, bye bye, take care.